गाइज अगर आपका एक न्यू चैनल है और आप अपने वीडियोस पर ढेर सारे व्यूज लाना चाहते हो तो इसका एक इफेक्टिव और बेस्ट तरीका है कि आपको अपने वीडियोस YouTube के सर्च रिजल्ट पे रैंक करवाना होगा, जिससे कि आपको लाइफ टाइम के लिए सब्सक्राइबर और व्यूज मिलते रहेंगे। सो इसमें आपकी सबसे ज्यादा हेल्प करेगा viral tags. बट बहुत लोगों को अपने वीडियो के लिए सही तरीके से viral tags ढूंढना नहीं आता है, तो आज के इस वीडियो में आपको तीन सबसे आसान तरीके बताऊंगा how to find best viral tags for YouTube videos, जो कि आप सीधे अपने स्मार्टफोन से ही ढूंढ सकते हो। आपको कोई भी कंप्यूटर या लैपटॉप की जरूरत नहीं है। सो इस वीडियो का एक स्टेप भी मिस मत करना, बिल्कुल एंड तक देखते रहना, आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो इसे अभी सब्सक्राइब कर दो ताकि आपको फ्यूचर में ऐसे ही हेल्पफुल वीडियोस मिलते रहे। और इस वीडियो को जरूर से लाइक कर देना। बढ़ते सीधे वीडियो की तरफ। सो गाइस, सबसे पहले अगर आपको ये पता चल जाए कि आपके चैनल कैटेगरी में कौन से ऐसे tags हैं जो कि लोग अभी ज़्यादा देख रहे हैं, ज़्यादा YouTube पर सर्च कर रहे हैं, तो इससे आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा अपने चैनल के वीडियोस की रीच को ग्रो करने में। तो मैं आपको तीन तरीके बताने जा रहा हूं जहां से आप आपके वीडियोस के लिए बेस्ट viral tags ढूंढ सकते हो। तो चलते हैं सबसे पहले तरीके की तरफ, जो कि खुद मैं पर्सनली अपने YouTube videos के लिए यूज करता हूं, वो है YouTube ऑटो सजेशन। सो, सबसे पहला और सबसे आसान तरीका है वायरल ट्रेंडिंग tags ढूंढने का, वो है YouTube ऑटो सजेशन। क्योंकि हमें अपने वीडियोस YouTube पर वायरल करना है तो सबसे बेस्ट प्लेस है viral tags ढूंढने का खुद YouTube। बट बहुत से न्यू क्रिएटर्स को अपने वीडियोस के लिए सही तरीके से viral tags ढूंढना नहीं आता है, तो इसका मैं आपको सीक्रेट तरीका बता देता हूं। तो इसके लिए आपको अपने स्मार्टफोन में YouTube ऐप ओपन करना है और आपको सर्च आइकन पर क्लिक करना है। अब यहां पर आपको अपना थोड़ा दिमाग यूज करना है कि आप जिस टॉपिक पर वीडियो बना रहे हो उसे लोग कैसे कैसे सर्च कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर मेरा एक कुकिंग चैनल है और मैं पनीर से रिलेटेड कोई डिश बना रहा हूं, लेट सपोज शाही पनीर, तो यहां मैं सिर्फ टॉपिक का नाम लिखूंगा, इस केस में शाही पनीर। तो यहाँ पर खुद YouTube हमें सजेस्ट कर रहा है कि अभी ये सारे कीवर्ड्स, ये tags इस टॉपिक पर ट्रेंड कर रहे हैं, लोग इन कीवर्ड्स को ज़्यादा सर्च कर रहे हैं, तो आपको इन सारे कीवर्ड्स को अलग जगह पर नोट कर लेना है। अब न्यू क्रिएटर से गलती करते हैं, वो सिंपली इसमें से कोई भी tags को यूज़ करते हैं और अपने वीडियो में पेस्ट कर देते हैं, तो सिर्फ इतना करने से आपका video viral नहीं जाएगा। आपको ये मिस्टेक नहीं करना है। यहाँ आपको थोड़ा अपना दिमाग यूज करना है कि व्यूअर्स इसी टॉपिक को कैसे और तरीके से सर्च कर सकते हैं। इसमें आप एक सीक्रेट ट्रिक यूज कर सकते हो जो कि है मिसस्पेल कीवर्ड्स। अब बहुत ऐसे ऑडियंस भी होंगे जो कि टॉपिक को मिसस्पेल सर्च करते हैं या फिर थोड़े लॉन्ग कीवर्ड में सर्च करते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर मैं इसी टॉपिक को थोड़ा लॉन्ग कीवर्ड में सर्च करूं, लाइक शाही पनीर कैसे बनाएं, तो यहां पर आप क्लियरली देख सकते हो कि बहुत से ऐसे tags हैं जो कि ट्रेंड कर रहे हैं लेकिन लोग उसे मिसस्पेल करके सर्च कर रहे हैं। लाइक यहां पर बनाए, बहुत लोग गलत उसे टाइप कर रहे हैं, फिर भी यहां पर वो ट्रेंड कर रहे हैं। तो आपको इन सारे tags को भी अलग से नोट कर लेना है।
अब आपने जो फर्स्ट स्टेप में शॉर्ट कीवर्ड नोट किया और अभी जो ये लॉन्ग कीवर्ड नोट किया मिसस्पेल के साथ, सो आपको अपने वीडियो tags में इन दोनों कीवर्ड्स को ही यूज करना है, तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आपके tags वायरल हो जाए और आपकी वीडियो की रीच बढ़ जाए। ऐसे ही आप किसी भी चैनल कैटेगरी के लिए YouTube से ही बेस्ट कीवर्ड्स ढूंढ सकते हो। अब चलते हैं सेकंड तरीके की तरफ, जहां से आप अपने वीडियोस के लिए viral tags ढूंढ सकते हो। सो, इसके लिए आपको गूगल पर जाना है और यहाँ सर्च करना है रैपिड tags, और जो फर्स्ट लिंक आएगा रैपिड tags डॉट आई ओ उस पर क्लिक करना है। ओपन होने के बाद यहाँ पर आपको एक बटन दिख रहा है use tool for free, simply उस पर क्लिक करना है। यहाँ बहुत से YouTube क्रिएटर्स अपने चैनल के वीडियोस के लिए viral tag सर्च करते हैं, तो यहाँ पर आपको सर्च बार दिख रहा है, यहाँ पर आपको अपने वीडियो का सिर्फ टॉपिक लिखना है। लाइक फॉर एग्जांपल, अगर मैं अपने चैनल कैटेगरी में YouTube चैनल को ग्रो करने पर एक वीडियो बना रहा हूँ, तो यहाँ पर मैं टॉपिक का नाम लिखूंगा और उसके बाद आपको सर्च आइकन दिख रहा है, सर्च आइकन बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ आपके सामने बहुत सारे रिलेवेंट tags आ जाएंगे रिजल्ट में, जो कि इस टॉपिक पर ट्रेंड कर रहे हैं। इस वेबसाइट का सबसे बड़ा बेनिफिट है कि यहाँ पर शॉर्ट टेल कीवर्ड्स और लॉन्ग टेल कीवर्ड्स एक ही प्लेस पर आ जाते हैं। तो सिंपली आपको इन्हें सिलेक्ट करना है, कॉपी करना है और अपने वीडियो में जाके पेस्ट करना है। सो, अब चलते हैं फाइनल और मोस्ट इंपॉर्टेंट तरीके की तरफ, जो कि है viral tags with search volume. So guys, third तरीका ऐसा है जिससे कि ना आप सिर्फ अपने YouTube videos के लिए बल्कि अपने वेबसाइट, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर के लिए भी tags या कीवर्ड सर्च कर सकते हो। और साथ ही में आपको यहाँ पर सर्च वॉल्यूम भी फ्री में पता चल जाएगा अगर आप इस वेबसाइट पर अपने जीमेल से साइन अप करते हो तो, कि कितने लोग अभी उस टॉपिक को सर्च कर रहे हैं। और ये टूल बिल्कुल फ्री है, तो इससे आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। सो इसके लिए आपको गूगल पर जाना है और यहाँ पर सर्च करना है कीवर्ड टूल डॉट आई ओ और जो फर्स्ट लिंक आ रहा है सिंपली आपको उस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप अपने वेबसाइट और डिफरेंट सोशल मीडिया के लिए भी कीवर्ड सर्च कर सकते हो। हमें अपने YouTube videos के लिए यहाँ पर टैग सर्च करना है, तो यहाँ पर मैं गूगल पर क्लिक करके इसे YouTube सेलेक्ट कर लूँगा। उसके बाद आपको उसी के नीचे कंट्री का एक ड्रॉप डाउन दिख रहा है, आपको उस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपना कंट्री सेलेक्ट करना है जिसके लिए आप टॉपिक बना रहे हो। तो यहाँ पर मैं अपना कंट्री सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आपको अपने वीडियो का टॉपिक लिखना है। तो यहाँ पर लेट सपोज अगर मैं एफिलिएट मार्केटिंग पर वीडियो बना रहा हूँ तो यहाँ पर मैं अपनी वीडियो का टॉपिक टाइप करूंगा एफिलिएट मार्केटिंग। आपको अपने वीडियो का टॉपिक यहाँ पर टाइप करना है। उसके बाद आपको नीचे सर्च बटन का आइकन दिख रहा है, आपको सर्च पर क्लिक करना है। फिर ये थोड़ा प्रोसेस करेगा और आपके उस टॉपिक से रिलेटेड बेस्ट कीवर्ड्स फाइंड करके देगा।
यहाँ पर जैसे मैंने एफिलिएट मार्केटिंग सर्च किया है तो यहाँ पर एफिलिएट मार्केटिंग क्या है, affiliate marketing course, affiliate marketing कैसे करें, और उसी के साथ आपको उसके नेक्स्ट में वॉल्यूम दिख रहा है कि कितने लोग इसे सर्च कर रहे हैं। यहाँ पर आपको सर्च वॉल्यूम फ्री में मिल जाएगा और उसी के साथ ट्रेंड परसेंट भी मिल जाएगा कि अभी ये टॉपिक YouTube पर कितना परसेंट से ट्रेंड कर रहा है। सो यहाँ पर आपको बेस्ट tags को सिलेक्ट कर लेना है और उसके बाद आपको नीचे कॉपी का बटन दिख रहा है, कॉपी पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको अपने वीडियो tags में जाकर इन tags को पेस्ट करना है और अपने वीडियो को सेव करना है। अब सबसे इंपॉर्टेंट आपको ये समझना है कि अपने वीडियोस में सिर्फ बेस्ट tags ऐड करने से आपका वीडियो 100% वायरल हो जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि वीडियो के वायरल जाने के लिए आपके वीडियो का एसईओ बिल्कुल सही होना चाहिए। मींस सबसे पहले आपके वीडियो का थंबनेल क्लिकेबल होना चाहिए, जितना ज़्यादा उस पर क्लिक्स आएंगे उतना ज़्यादा आपके वीडियो का सीटीआर बढ़ेगा। और साथ ही में आपके वीडियो के टाइटल और डिस्क्रिप्शन में भी आपके वीडियो का टॉपिक एज अ कीवर्ड होना चाहिए। कीवर्ड्स को टाइटल और डिस्क्रिप्शन में यूज करने का सबसे बड़ा बेनिफिट ये होगा कि इससे आपके वीडियो के ज्यादा चांसेस बढ़ जाएंगे YouTube के सर्च रिजल्ट्स में रैंक करने के लिए। अब एसईओ के लास्ट में आता है वीडियो के tags. टैग सिर्फ आपके वीडियो को सपोर्ट करता है, उसे YouTube के एल्गोरिथम पर पुश करता है ज्यादा से ज्यादा इंफॉर्मेशन देकर। सो वीडियो को वायरल करने के लिए आपको अपने वीडियो को सही तरीके से अपलोड करना आना चाहिए। सो उसके लिए अब आप मेरे इस वीडियो को जरूर देखना। इसमें मैंने बताया कि कैसे आप अपने YouTube videos को सही तरीके से अपलोड कर सकते हो और इसे 11 लाख लोगों से भी ज्यादा लोगों ने देखा है। I hope आपको वीडियो पसंद आई है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे अभी लाइक कर दो और साथ ही मेरे चैनल को यहां पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर दो। मैं मिलता हूं आपको ऐसे ही किसी नई वीडियो में। Till then keep smiling and keep sharing.